Hello friends, Lattu Arya fashion designer में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपको देने वाली हूँ embroidery stitch, जिसका नाम है magic chain stitch. ये chain stitch की ही वेरिएशन है और इसको आप देखिए फिल करने के लिए यूज कर सकते हो या फिर आप इसको बॉर्डर पर बना सकते हो, जो भी आप इससे जहां भी आप इसको यूज कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसको देखिए बनाने के लिए आपने पहले लेनी है दो कलर का धागा, embroidery थ्रेड, जो भी आप, मैंने यहाँ पर एंकर थ्रेड यूज किया है। इसको आप नीडल में, दोनों धागों को आपको नीडल में इंसर्ट कर लेना है। ये देखिए जैसे कि मैंने यहाँ पर दोनों धागे डाले हुए हैं, ग्रीन और ये रेड मैंने यहाँ पर डाले हुए हैं। इस तरह से आपको भी डाल लेने हैं नीडल के अंदर। अब मैं आपको बताती हूँ कि हम magic chain stitch इसे बोलते हैं। तो आपको हर चीज इस चैनल के अंदर मिलेगी, तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आप कुछ भी और सीखना चाहते हो सिलाई से रिलेटेड, जो भी आप Fashion designing से रिलेटेड सीखना चाहते हो, आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपको सिखाने की कोशिश करूंगी। तो पहले मैं यहाँ पर कुछ भी आप डिजाइन ड्रॉ कर लीजिए जो भी आप बनाना चाहते हो। तो मैं ऐसे ही ये सुई को हमने नीचे से निकाला, देखिए इस तरह से। अब ध्यान से देखिएगा यहाँ पर। अब यहाँ पर थोड़ा सा टांका हम लेंगे। अब मैं पहले देखिए जो रेड कलर का धागा है उसी को ही मैं यहाँ पर घुमाऊंगी, इस तरह से घुमाऊंगी रेड कलर का धागा। ये देखिए इस तरह से रेड कलर का धागा घुमाया। अब फिर से हमने यहाँ से इतना बराबर ही टांका आपको लेना है, जितना हमने नीचे लिया उतना ही ले, लेना है। अब मैं यहाँ पर ग्रीन कलर का धागा घुमाऊंगी। बहुत ही सिंपल सा है ये, बस इसमें हल्की सी ट्रिक हम यूज करते हैं। ये देखिए एक बार हम ग्रीन कलर का धागा घुमाएंगे और दूसरी बार हम रेड कलर का धागा इसमें घुमाएंगे। देखिए अब मैं यहाँ पर रेड कलर का धागा घुमाऊंगी इस तरह से। बहुत ही ब्यूटीफुल टेक्सचर ये देता है ये स्टिच। टांके आपको बिल्कुल बराबर रखने हैं, इस बात का आपको ध्यान रखना है। एक बार ग्रीन कलर और एक बार रेड कलर। ये देखिए इस तरह से। पूरा हम इसी तरह से इसको फिल कर लेंगे।
तो ये देखिए इस तरह से हमारा magic stitch, magic chain stitch बनकर तैयार हो गया है। I hope आपको मेरा वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। तो अगर आप कुछ भी और सीखना चाहते हो प्लीज कमेंट जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और डिजाइन, किसी और सिलाई से रिलेटेड वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।